दोस्तों जेव में हमारे लिए लाया है एक नए मोबाइल जेव में रेड में 3 और मैं हूँ गोल्डन आय रिवीवर जो कि आपको बताऊंगा इस नए मोबाइल के बारे में पूरी जानकरी दूंगा इसके टेकनिकल स्पेसिफिकेशन भी हम लोग देखेंगे और जानेंगे इस मोबाइल की लॉंच डेट इंडिया में और जो कि ये मोबाइल चायना में लॉंच हो चुका है तो इसके रिव्यूज भी जानेंगे तो चलो चलते हैं जानते हैं इस मोबाइल के बारे में जो कि आप देख सकते हैं इस मोबाइल की बॉड़ी जो कि प्लैस्टिक की है और ये प्रिटी स्लिम है और हम पिछले कुछ वर्जंस में देख चुके है जियो में की बिल्ड कॉलिटी जो कि काफी अच्छी रहती है बाकी चिफ फोन्स में और करंटली ये मोबाइल चायना अगर हम लोग अगर माने भी कि ये 7000 के रेंज में ही या 8000 तक भी लॉंच होता है इंडिया में तो काफी काफी अच्छा मोबाइल रहेगा और इसका बैक भी आप देखेंगे काफी प्रिमियम लुक है इसका और प्लैस्टिक बॉड़ी है और हम लोग आगे देख रहे हैं देखिए चलो इसके टेकनिकल स्पेसिफिक्शन पर ध्यान देते हैं ये मोबाइल है पाच इंच का तो पाच इंच का डिस्प्ले ये डिस्प जो कि हाथ में perfectly fit होता है और इसके resolution पे हम लोग अगर ध्यान दे तो 720 x 1280 pixels का है जो कि काफी अच्चा है और इसका front camera है 5 megapixel का जो कि बहुत ही अच्चा है जिससे आप अपनी selfie भी ले सकते हैं आजकल selfie का दौर चल रहा है तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत अच्चा रहे और इसका RAM है 2GB का ये more than enough है day to day life की use के लिए अगर आप gaming खेल रहे हो या और कोई high end application यूज कर रहे हो तो 2GB का RAM enough रहता है और of course ये android operating system पे चलता है और इसका rear camera है जो कि पिछला camera है 13 megapixel का 13 megapixel का और हम लोग पिछले कुछ वर्जन्स में देख चुके है जियो में के कि इनका camera बहुत ही अच्छा रहता है 13 megapixel मतलब आपके photos भी clear रहेंगे और photos की size around 2 या 3 MB की रहते हैं जो की काफी details पिक करती है और एक बहुत ही अच्छी बात इस mobile में जियो में डाली है कि 4100 mAh की बैटरी जो की last करती है दो दिन या अडाई दिन आपके use के अनुसर पर दो दिन एक बार charge करें तो दो दिन ये mobile चलता है इवन gaming पूरा दिन अगर आप game भी खेलेंगे तो एक दिन पूरा ये battery चलेगी वीडियो या कुछ भी देखेंगे एक या दो दिन तो ये battery चलने ही वाली है तो अगर आप दूर कहीं जा रहे हैं ये mobile साथ ले रहे हैं तो आपको backup की ज़रूद नहीं रहेगी और एक बात ये snapdragon का 616 प्रोसेसर यूज करता है octa core तो काफी fast ये phone multi threading और gaming के लिए भी बहुत ही अच्छा है और और एक बात internal storage इसकी 16GB उन्होंने provide किये है और ये आप expand कर सकते है micro SD card से 128GB तक तक आपको कोई डरनी की ज़रूद नहीं है previous कुछ versions में ऐसे था कि expandable नहीं था तो ये बात Xiaomi ने reviews में जान ली और उन्हेंने ये एक change कर दिया है उसमे Bluetooth है 4.1.0 जो की latest version है Bluetooth का और ये mobile OTG भी support करता है OTG के बारे में आप जानते ही रहेंगे कि जिससे आप pen drive या keyboard USB keyboard जो रहता है या USB mouse जो रहता है इवन gaming console जो रहता है उसका जो device रहता है वो भी आप connect कर सकते हैं तो ये काफी अच्छा mobile है और मेरे resources के अनुसार ये mobile इंडिया में next month launch होगा जो की March 2006 है में कर दो भी आप jag कर सकते हैं झाल झाल